नमस्कार, आप सभी का अगेंस्टcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे कि सूचना आयोग में यदि आपका शिकायत वाद चल रहा हो तो आप किस प्रकार अपना पक्ष रखकर शिकायत वाद में सुनवाई कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा एक दूसरे को शेयर अवश्य करें, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए हम लोग आयोग में किस प्रकार अपना पक्ष रखेंगे शिकायत बाद में आप लोग देखें। मैंने कल ही इसे आयोग में जमा कराया है, जिसकी सुनवाई सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस को होने वाली है। तो लिखेंगे, सेवा में बिहार राज्य सूचना आयुक्त, सूचना भवन, पटना पंद्रह। यह बिहार राज्य से संबंधित है, इसलिए मैंने यहाँ बिहार राज्य का पता दिया है। आप लोग अपने अपने राज्य का पता लिखेंगे यहाँ। विषय वाद संख्या, जो आपका शिकायत वाद संख्या होगा उसका यहाँ वर्णन करेंगे। डायरी संख्या होगा के दिनांक, जिस भी दिनांक में आपकी सुनवाई हो, जिस समय हो, उसका वर्णन करते हुए अपना पक्ष रखने के संबंध में अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता भी दे देंगे। बनाम जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ आपने शिकायत वाद दायर किया हो उसका पूरा पता और नाम लिख लिख देंगे। महाशय, मैंने उपयुक्त कार्यालय में दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार उन्नीस को बहुत प्रयास करने पर प्रपत्र को जमा कराया, लेकिन ससमय वांछित सूचना उपलब्ध नहीं कराया गया। पुनः संपर्क करने पर उल्टे भला बुरा कहा एवं दुर्व्यवहार भी किया। आपका जैसा भी कंडीशन हो उसका वर्णन कर देंगे। मैंने नामांतरण के संख्या इतना के संपूर्ण अभिलेख का प्रमाणित छायाप्रति की मांग किया था। आयोग में शिकायत करने के बाद लोक सूचना पदाधिकारी ललित कुमार सिंह नाम दे देंगे द्वारा छह माह बाद पत्रांक इतना दिनांक इतना से कुल चार सौ चौवन रुपये शुल्क की मांग किया, जबकि तीस दिनों के बाद सूचना देने पर निःशुल्क सूचना दी जानी चाहिए थी। इन्होंने कुल दो सौ सत्ताईस पन्ने का शुल्क मांगा। यहाँ ध्यान देने योग्य बात है कि आपने यदि rti लगाया हो और तीस दिनों के अंदर आपको कोई सूचना नहीं दी जाती है तो सूचना निःशुल्क देने का प्रावधान है। यदि उसके बाद शुल्क की मांग की जाती है तो आप लोग शुल्क जमा ना करें, आप अपना शिकायत वाद दायर करें या द्वितीय अपील कर दें। तो इस प्रकार मैंने यहाँ शिकायत वाद दायर किया था, इसलिए मैं यहाँ शिकायत वाद में अपना पक्ष रख रहा हूँ। मैं पुनः वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी से संपर्क किया। उनका ट्रांसफ़र होने के बाद मैंने दूसरे जो आए लोक सूचना पदाधिकारी उससे भी संपर्क किया, लेकिन ये भी मुझे डांट फटकारने लगे एवं बहुत प्रयास के बाद मुझे वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी कुंदन कुमार द्वारा पत्रांक कितना दिनांक कितना से मुझे केवल दो सौ सत्ताईस पन्ने में से साठ पन्ने की सूचना बिना प्रमाणित किए हुए उपलब्ध कराया। पहले वाले लोक सूचना पदाधिकारी कहते थे कि दो सौ सत्ताईस पन्ना है और जब दूसरे पदाधिकारी आए तो वो मात्र दो सौ सत्ताईस पन्ने में से साठ पन्ने की ही सूचना वो भी बिना प्रमाणित किए हुए उपलब्ध कराया, जबकि तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा सत्ताईस पन्ने होने की बात किया था। इस प्रकार वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी कुंदन कुमार द्वारा भी जानबूझकर संपूर्ण अभिलेख की सूचना नहीं प्रदान की गई। मैंने कई बार लोक सूचना पदाधिकारी से संपर्क किया, लेकिन मुझे संपूर्ण अभिलेख की प्रमाणित छाया प्रति नहीं उपलब्ध कराई गई। दिनांक नौ पाँच दो हज़ार बाईस के आयोग के आदेश के बावजूद लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा जानबूझकर भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए प्रमाणित छाया प्रति नहीं दी जा रही है। ये आप लोग जो पक्ष रखेंगे इस प्रकार आपका कंडीशन जो हो लिख लेंगे। और जब शिकायतवाद दायर किया जाता है तो उसमें तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का वर्तमान पता भी मांगा जाता है आवेदक से ही कि वो बताएं कि वो उसका वर्तमान पता क्या है। तो आप लोग भी इस प्रकार आप लोगों के साथ हो तो आप लोग भी जो भी पदाधिकारी हो उसका ट्रांसफ़र यदि हो गया हो तो उसका वर्तमान पता भी निश्चित रूप से पता कर लगाएं। वो कैसे पता करेंगे तो वो अपने कार्यालय को, संबंधित कार्यालय को ही rti लगा के पूछ लेंगे कि फलाने से फलाने डेट के बीच लोक सूचना पदाधिकारी थे, उनका यहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र हुआ, वो किस जगह गए, उसका वर्तमान पता दिया जाए तो आप लोगों को उसका वर्तमान पता भी मिलेगा। तो मैंने तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी ललित कुमार सिंह, पद का नाम भूमि सुधार उप समाहर्ता, उदाकिशुनगंज, जिला मधेपुरा का वर्तमान पता पता लगाकर भूमि सुधार उप समाहर्ता कार्यालय, अनुमंडल पुपरी, जिला सीतामढ़ी, पिन कोड इतना पता करके मैंने रखा था, यहाँ दे दिए। शिकायत को प्रमाणित करने के लिए मेरे पास साक्ष्य हैं जिसे मैं आयोग के समक्ष रखने को तैयार हूँ। इस साक्ष्यों की सूची निम्न प्रकार है। तो आयोग द्वारा एक साक्ष्य की सूची बनाकर मांगी जाती है। तो मैंने इस प्रकार एक लिखकर एक जो भी अटैच किया हुआ है उसके साथ मैंने यह प्रति लगा दी है। पहला दिनांक अट्ठाईस बारह उन्नीस को दिए गए प्रपत्र क की छाया प्रति एक पेज, दूसरा प्रपत्र ख द्वारा आवेदक की प्राप्ति रसीद की छाया प्रति जिसमें प्राप्तकर्ता द्वारा प्राप्ति रसीद में भी काट कूट किया गया है, एक पेज। तीसरा तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी ललित कुमार सिंह द्वारा छह माह बाद पत्रांक इतना दिनांक इतना से दो सौ सत्ताईस पन्ने का शुल्क चार सौ चौवन रुपया मांग करने वाले पत्र की छाया प्रति एक प्रति। चौथा वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी कुंदन कुमार द्वारा लगभग एक वर्ष विलंब से दो सौ सत्ताईस पन्ने में से मात्र साठ पन्ने की सूचना उपलब्ध कराई गई, वो भी बिना अभिप्रमाणित किए हुए, इसकी एक प्रति और आयोग के आदेश की एक प्रति। इस प्रकार आप लोग एक लिस्ट बनाकर अटैच कर देंगे, जो भी पन्ना जिसमें हो उसी अनुसार पीछे अटैच कर आप लोग अपना पक्ष रख सकते हैं। यह सुनवाई की तिथि से पहले आप लोग अवश्य आयोग में जमा करवा दें या रजिस्ट्री डाक से भेज दें। तो कुल पाँच पन्ना मैंने करवाया है, सभी स्वभाव प्रमाणित करके लगेंगे करेंगे और हस्ताक्षर कर देंगे, डेट दे दे देंगे। इस प्रकार जो भी अनुलग्नक हो इस प्रकार लगाकर आप लोग सूचना आयोग में अपने शिकायत बाद में अपना पक्ष रख सकते हैं। जय हिंद।